नमस्कार, मैं हूं मीनाक्षी जोशी और आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. और सबसे पहले बात आज शहर-शहर मस्जिदों पर छिड़े हुए बवाल की। आज मुंबई के धारावी में सुबह से टेंशन का माहौल है। महबूब-ए-सुबानिया मस्जिद के अवैध निर्माण पर कार्रवाई के लिए पहुंची BMC की टीम को जबरदस्त विरोध का सामना करना पड़ा। तस्वीरें आपके सामने हैं। भारी संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोग सड़कों पर कार्रवाई का विरोध करने लगे। पुलिस ने शांति बनाए रखने की अपील की और इसके बावजूद BMC की गाड़ी में तोड़फोड़ हो गई। इस बड़ी खबर पर लेटेस्ट अपडेट यह है कि BMC ने मस्जिद प्रशासन को 8 दिन का समय और दे दिया है और मुस्लिम पक्ष BMC की कार्रवाई के विरोध में कोर्ट जाने की तैयारी कर रहा है। दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश के सिरमौर में आज हिंदू समाज के लोग सड़कों पर उतर आए। भगवा झंडा लेकर हिंदू संगठन से जुड़े हुए लोग सड़कों पर उतरे और हिमाचल प्रदेश में अवैध मस्जिदों पर एक्शन से लेकर वक्फ बोर्ड को खत्म करने और घुसपैठ पर एक्शन करने की मांग करने लगे। दोनों तस्वीरें आप जरा इसमें एक समानता देखें, बात अवैध मस्जिद की या फिर मस्जिद में अवैध कंस्ट्रक्शन की, इलीगल कंस्ट्रक्शन की हो रही है। बस फर्क इतना है, जहां धारावी में मुस्लिम समुदाय इस कंस्ट्रक्शन को गिराने के खिलाफ प्रोटेस्ट पर है, तो वहीं हिमाचल की बात कर ले तो वहां पर इस वक्त हिंदू संगठन इस अवैध ढांचे के खिलाफ खड़े हुए हैं। तो खिलाफत दोनों तरफ है, एक तरफ हिंदू संगठनों की है, एक तरफ मुस्लिम समुदाय सड़कों पर है। और खास तौर पर अगर धारावी की बात कर लें तो यहाँ पर माहौल आज बहुत देर तक गर्मा-गर्म बना रहा। लगातार कोशिश BMC करती रही, अधिकारी समझाने के प्रयास करते रहे, लेकिन मुस्लिम समुदाय के लोग कहने लगे ये तो हमारे आस्था का प्रश्न है, हमारी धार्मिक आजादी को खत्म करने की कोशिश की जा रही है, ये तो भ्रष्टाचार की बात हो गई। और अगर आप वाकई में अवैध की बात करें तो वो तो ये कहने लगे कि पूरा का पूरा धारावी स्लम आप देख लीजिए, ये तो सब अवैध है, सारी झुग्गियां अवैध है, सारी चौले अवैध है, सबको आप नोटिस थमा दीजिए। इस मस्जिद पर कार्रवाई क्यों की जा रही है? जबकि मैं जानकारी आपको दे दूं, ऐसा नहीं है कि पूरे मस्जिद को तोड़ने की बात की जा रही है, इस मस्जिद का एक हिस्सा ऐसा है जो अवैध रूप से खड़ा किया गया है, इसको गिराने की बात की जा रही है। लेकिन मामला क्योंकि राजनीतिक माहौल में गरमाया हुआ है, इसलिए चर्चा Kahani Kursi Ki में हम कर रहे हैं। हमारे साथ समीर चौगांवकर जी, अवधेश जी, बहुत स्वागत आपका, विजय त्रिवेदी जी और हर्षवर्धन त्रिपाठी जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। बहुत स्वागत सर आपका। चर्चा की शुरुआत विजय जी यहीं से कर लेते हैं। एक ही तरीके का प्रोटेस्ट है, अगर आप देखें तो एक है मस्जिद गिराने के लिए और दूसरा है मस्जिद बचाने के लिए। क्या कहेंगे इन दोनों तस्वीरों पर?
दोनों में कॉमन है कि भाई मस्जिद को गिराने की बात हो रही है, एक तरफ उसको गिरान, अवैध कंस्ट्रक्शन को गिराने को रोक लगाने की बात हो रही है, उधर वहाँ पर उसको तोड़ने की बात हो रही है।
अवैध कंस्ट्रक्शन,
दोनों में एक बात और कॉमन मुझे लगती है कि दोनों में राजनीति हो रही है।
बेशक
बेशक दोनों जगह अवैध है। अब इस पर बहस की जा सकती है कि अवैध चीज़ों को तोड़ना चाहिए कि नहीं तोड़ना चाहिए। धारावी का जैसे वहाँ के लोगों ने जिक्र किया कि पूरी कॉलोनी जो लोग मुंबई जाते हैं आते हैं वो जानते हैं कि पूरी के पूरे जो इलाका है वही अवैध है। तो अवैध इलाके में अवैध मस्जिद को या मस्जिद के अवैध हिस्सों को तोड़ने की, और वो मुझे बताया गया कि 26-27 साल पुरानी मस्जिद है जिसका कंस्ट्रक्शन भी हुआ है।
हम्म
तो क्यों आज ज़रूरत पड़ रही है? क्या इसलिए कि चुनाव होने वाले हैं वहाँ महाराष्ट्र में, इसको ध्यान में रखते हैं? मैं सवाल कर रहा हूँ कि ये मैं आरोप नहीं लगा रहा, लेकिन ये सवाल है कि क्या इस तरह से हो रहा है। दूसरी तरफ जो समाज के लोग बैठे हुए हैं, क्या उनको इस तरह से खड़े हो जाना चाहिए कि भाई अवैध चीज़ है तो उस पर बातचीत करके कैसे खड़ा किया जा सकता है, कैसे रोका जा सकता है?
नहीं, अवैध है, और अगर अवैध है तो ये अवैध भी यहीं पर बनी रहनी चाहिए, क्योंकि अगर फिर ये आपने हटाई तो ये हमारी धार्मिक भावनाओं पर आक्रमण होगा।
जी हाँ, तो वही मैं कह रहा हूँ कि उस पर बात हो सकती है कि सरकार के साथ, BMC के साथ, या जो भी लोग उस पर कर रहे हैं काम, उस पर काम कर रहे हैं। हिमाचल का भी लगातार ये हो रहा है, अभी तो एक के बाद एक शहर में इस तरह का मसला आ रहा है। तो इसको मैंने कहा कि ये सिर्फ अवैध मस्जिद का मामला नहीं है, ये थोड़े से गहरे मसले हैं, राजनीतिक मसले भी हैं। इनको उस तरह से भी देखना चाहिए। यदि आप सिर्फ अवैध निर्माण पर कार्रवाई के तरह से देख रहे हैं तो इसका मतलब हम बहुत ऊपरी तरीके से देख रहे हैं, और दोनों ही गंभीर मसले हैं।
गंभीर तो है, राजनीतिक भी है हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, लेकिन मेरा सवाल तो ये है बड़ा बुनियादी। चलिए, जब अवैध कंस्ट्रक्शन हो रहा था तब BMC ने अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली थी, लेकिन अब जब पता चल गया है और उसके बाद कार्रवाई करने की कोशिश हो रही है तो फिर मस्जिद का प्रशासन ये कह रहा है कि नहीं देखिए, इस पर तो आपको स्टे लगाना ही पड़ेगा क्योंकि हमारे समुदाय की धार्मिक भावना आहत हो रही है। तो जो अवैध उसे अवैध रह, रह जाने दिया जाए।
नहीं, मुझे लगता है कि देखिए बेसिक एक कॉमन है कि अवैध निर्माण करते धार्मिक स्थल वालों को भी जरा सा भी न अल्लाह का डर है, न तो उनको जरा सा भी ये सोचने का है कि ये पाक की बजाय नापाक हो जाएगी। उनको ये शायद भरोसा है लंबे समय से भारत की राजनीति में कि मस्जिद में अवैध निर्माण होगा तो शायद उसको हाथ नहीं, कोई नहीं लगा पाएगा। हो सकता है दूसरे भी मंदिर में भी कुछ लोग अवैध निर्माण कर लेते हो, कुछ लोग चर्च में भी कर लेते हो, कुछ लोग और कहीं कर लेते हो, लेकिन एक के बाद एक मस्जिदों में जिस तरह से अवैध निर्माण की बातें आई, और इसकी शुरुआत भले शिमला से हुई, लेकिन शायद ये खबरों में तब आता है जब कोई एक घटना बड़ी हो जाती। देश के अलग अलग हिस्सों में इस तरह की घटनाओं पर वहां का म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कार्रवाई करता रहता है, उसके खिलाफ लोग खड़े होते रहते हैं। कोई सख्त एडमिनिस्ट्रेटर आता है तो दो मिनट लगता है, सब ठीक हो जाता है। अब ये जो धारावी बस्ती है, धारावी निश्चित तौर पर अवैध तो है क्योंकि वहां कोई नक्शा पास करने जैसा कोई एक तय जो सामान्य मनुष्य जीवन के लिए चाहिए, वो रोड हो, वो नाली हो, वो सीवर हो, वो बिजली हो, वो कुछ है ही नहीं।
वहां तो आप चले जाइए तो लगेगा बंबई कोई आया क्यों, मरने के लिए आया है क्या? लेकिन जो लेदर का सबसे बड़ा उद्योग चलता है, आप ये जो 90 फीट रोड कह रहे हैं यही अकेली रोड है, इसके अलावा धारावी में कोई रोड वोड है नहीं, इसके अलावा तो सब गलियां हैं।
माफ कीजिएगा, देखिए बतौर पत्रकार मुझे ये बात कहनी नहीं चाहिए, लेकिन जब मैं इसी धारावी में पिछला महाराष्ट्र इलेक्शन कवर करने गई थी तो मुझे ऐसा लगा था लोग यहाँ सांस कैसे लेते हैं और सरकारें करती क्या हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, वहां आप पैदल चलिए तो आपको छत कभी भी सर से लग जाएगी पैदल चलने पर। वहां सुबह सचमुच आप देखिए तो मोदी जी का स्वच्छ भारत अभियान देश भर में शायद ठीक हो गया होगा, लेकिन वहां आज भी सुबह सुबह आपको समझ में आ जाएगा कि वो अभियान नहीं चल रहा। अब ये मस्जिद का एक हिस्सा अगर अवैध बना तो उस पर यह बात हो सकती है कि यह हिस्सा अवैध है या नहीं है। अगर अवैध है तो आप उसको चुपचाप मान लीजिए, रेगुलराइजेशन हो सकता हो तो वो करा लीजिए, लेकिन अगर नहीं है तो जो हिस्सा है उसको तोड़ने दीजिए या आप खुद तोड़ लीजिए। जो शिमला के मस्जिद के जो मस्जिद प्रबंधन समिति के लोग हैं उन्होंने अच्छा उदाहरण पेश किया कि भाई हम खुद ही तोड़ देंगे। उनको जब लगा कि अब सामने से टूटेगा, लोग सड़कों पर उतर रहे हैं, आप उसको बचाने के लिए उतर रहे हैं। दूसरी जगहों पर लोगों को सड़क पर उतरना पड़ा है।
जी।
तो अगर पूरा मामला देखें, अवैध निर्माण पर सरकारों के आंख मूंद लेने, प्रशासन के उस स्थिति को वहां तक पहुंचने कि जनता सड़क पर उतर आए, वहां तक पहुंचने देने की कमी है। मुझे लगता है कि अगर इस देश को सचमुच आगे बढ़ना है तो इस वाली मुश्किल से तो निकलना पड़ेगा कि यहां अवैध किसी ने बना लिया, हम सोचते हैं अच्छा चलो थोड़ी नोटिस भेज देते हैं, अच्छा चलो कोई बात नहीं, कोई दमदार आदमी तो नहीं, अच्छा ठीक है रहने दो, छोड़ देते हैं, फिर कभी कोई पॉलिटिकल मसला आएगा तो इसको हम करेंगे।
हम्म।
ये असली मुश्किल है, उसी पर ध्यान ज्यादा होना चाहिए।
वर्षा गायकवाड़ गई ना समीर जी, वर्षा गायकवाड़ पहुंची, मिलिंद देवड़ा पहुंचे, एकनाथ शिंदे जी से मुलाकात हुई। अब राजनीति नहीं है तो क्या है? पहले तो बनने कैसे दी? कोई भी मुख्यमंत्री रहा हो, BMC में किसी के भी पास चार्ज रहा हो, अवैध तो काम हुआ ना। और अब जब तोड़ रहे हैं तो इसमें पॉलिटिशियंस भी बड़े बढ़ चढ़कर हिस्सा ले लेते हैं।
देखिए, धारावी कोई मुंबई का क्षेत्र नहीं है। धारावी तो एक छोटा शहर के रूप में आप इसको देख सकते हो। तीन किलोमीटर का एरिया है पूरा, 2.39 स्क्वायर किलोमीटर का इसका एरिया है और 18 से 20 लाख लोग धारावी में रहते हैं, 20 लाख। और मुंबई में जो फ्लैट की कीमत है वहाँ धारावी चाल की कीमत है। एक चाल धारावी के अंदर 50 से 55 लाख की सेल होती है। अगर किसके तीन चाल है तो डेढ़ से दो करोड़ की चाल सेल करता है। लेदर का बड़ा काम होता है, लेकिन लेदर से बड़ा काम से ज़्यादा जितने बम्बई के बड़े अपराधी रहे, जितने अंडरवर्ल्ड के लोग रहे, जिनके शूटर रहे, जो बड़े क्राइम करते हैं, वो सारे धारावी में जाके पनाह लेने वाले लोग रहे हैं हमेशा। बम्बई में जो लूटपाट होती है उनको धारावी एक समय आश्रय स्थल बन गया था कि वहां आकर आप छिप जाओ, क्योंकि वो इतना सेंसिटिव एरिया था कि वहां पुलिस जाने की हिम्मत नहीं करती थी कि अंदर जाके अरेस्ट करोगे तो कहा जाता है कि अगर पुलिस चालू तो जाएगी पकड़ने, लेकिन वहां से पुलिस जिंदा लौट के नहीं आएगी।
संरक्षण
तो अपराधी के लिए एक शरण शरण स्थली बनी हुई है कि भाई अपराध करो पूरे बंबई में और धारावी में आके रह लो।
तो मुझे लग रहा है कि धारावी का रीडेवलपमेंट का जो प्लान सरकार ने मंजूर किया था कि अब अडानी जी को प्रोजेक्ट दिया गया है कि पूरे धारावी के जो स्लम है वहाँ एक अपार्टमेंट्स बनेंगे, उनको रहने को दिया जाएगा, उस प्रोजेक्ट का मुझे लगता है बड़ा कारण यह रहा था कि वहाँ कहा जाता है कि धारावी पूरा अवैध है, हालांकि वहाँ बिजली कनेक्शन है, पानी कनेक्शन है, वो सारे टैक्स भरते हैं, वोटर आईडी कार्ड नाम है, वोट, वोटिंग करते हैं, सारे पॉलिटिकल पार्टी के कार्यालय धारावी में अलग से बने हुए हैं, अपने मुख्यालय तो बने ही उनके, धारावी के अंदर सारे पार्टियों ने अपने अलग से कार्यालय बनाए, क्योंकि 18 से 20 लाख वोटर वहां पर है। वर्षा गायकवाड़ जो सांसद है वो धारावी से दम पर बनती है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के शरद पवार है, अजित पवार है, शिवसेना है उद्धव ठाकरे की, कांग्रेस है, इनका एक बड़ा वोट बैंक वहां पर है, विधायक वहां से आते हैं। अब मिलिंद देवड़ा गए तो मिलिंद देवड़ा को पता है कि वहां एक बड़ा वोट बैंक है जो शिवसेना के साथ वहां से जुड़ा हुआ है, एकनाथ शिंदे के साथ जुड़ा है।
मतलब किसी को अवैध और वैध से कोई मतलब नहीं है, खुली पॉलिटिक्स है, यानी तो सीधी बात यह है। और BMC जो काम करने की कोशिश कर रही है, कर पाएगी?
और दूसरा एक कारण मैं और बता दूं कि सिर्फ धारावी में एक अकेली मस्जिद नहीं होगी जो अवैध बनी होगी। अगर आप पूरे धारावी का पर सर्च करोगे तो कम से कम 15 से 20 मस्जिदें होंगी अंदर छोटी छोटी जो अवैध बनी होंगी वहां पर। तो डिस्ट्रॉय तो सारी होना चाहिए, लेकिन वो इतना सेंसिटिव एरिया है, अगर आप देखा जाएगा तो राजनीतिक रूप सेंसिटिव एरिया है। बाकी एक मुस्लिम बहुत बड़ी कम्युनिटी वहां पर रहती है, ऐसा कहा जाता है कि 18 लाख में से 10 लाख वहां मुसलमान रहते हैं। तो मुझे लग रहा है कि सरकार को भी लगा कि ये मामला संवेदनशील होगा और सारे राजनीतिक दलों का वहां पर स्टेक है। तो फिलहाल मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री के यहाँ से संदेश गया होगा कि आपको कार्रवाई नहीं करना है, क्योंकि BMC में भी किसी की सरकार नहीं है, म्यूनिसिपल रोल है, BMC का चुनाव नहीं है, तो फिलहाल मुझे लगता है चुनाव तक ये लोग रोक इस पर लगी रहेगी।
हाँ, फिलहाल फिलहाल रोक तो लगी गई है। अवधेश जी, आपकी आपकी क्या राय है, ये हो क्या रहा है इस वक्त?
नहीं, वहाँ तो BMC के लोग घुस भी नहीं पाए, तो कहने के लिए हुआ कि तोड़ने आए थे, <laughs> लेकिन उस जो 90 फीट रोड है वहाँ प्रवेश भी नहीं कर पाए। हम लोग जो है 90 के दशक में धारावी पर कई फिल्में देखते थे और फिल्मों में एक तो धारावी नाम से फिल्म ही थी, अनिल कपूर, ओम पुरी, शबाना आजमी, और वो खूब चली फिल्म 1993 में बनी थी। इसके अलावे भी अनेक फिल्मों में धारावी की कथाएं दिखाई जाती थी और अलग अलग प्रकार के उसमें कैसे स्मगलिंग हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं। अब देखो वहाँ जो है ना एक मस्जिद नहीं है। मैं कुछ मस्जिद का नाम पर लोग सोचते हैं कि मस्जिद शायद नमाज पढ़ने के लिए नहीं हो। सुन्नी इब्राहिमिया मस्जिद, कादरिया मस्जिद धरावी, सुन्नी जामा मस्जिद, मदीना मस्जिद, सुन्नी कादरी मस्जिद, मस्जिद अबू बकर, मस्जिद मोहम्मदी अले हदीस, मदरसा इस्लामिया, जकारिया मस्जिद, जामिया मस्जिद। आप एक पूरा धरावी के मस्जिदों की एक लिस्ट हमारे पास, पता नहीं तो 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 लंबी लिस्ट है।
मैं तो यहाँ देख पा रही हूँ, बहुत लंबी लिस्ट है ये तो।
तो पहले जो ये होता है ना हमारे यहाँ की भाई वो मस्जिद है और इसका भाई मुसलमान नमाज पढ़ने कहाँ जाएंगे, तो ये नहीं है कि वहाँ मस्जिद नहीं है, मस्जिदों की भारी संख्या है।
लेकिन जो एक मुंबई में उस मेंटेलिटी से हमारा मुंबई अभी भी नहीं निकला है कि धारावी से निकला हुआ कोई अंडरवर्ल्ड एक ऑर्डर करता था, पुलिस के लिए भी उसको काटना मुश्किल होता था। कोई पॉलिटिकल पार्टी का नेता वहां के वो विरोध करने में समस्या आती थी, कोई अगर क्रिमिनल वहां घुस गया है तो उसको निकालना कठिन होता है। तो अभी भी उस मानसिकता के कुछ लोग हैं जो उस, उस उसके हिसाब से सोचते हैं कि आज भी हम चला लें, क्योंकि आज ट्रैफिक भी वहां बंद हो गया था। हालांकि पुलिस ने हाथ पैर जोड़ा है किसी को,
वैसे वहां वैसे भी ये जिस रोड पे वहां ट्रैफिक रेंगता है,
ट्रैफिक चलता ही नहीं, चलता ही
हाँ रेंगता ही है,
चल ही नहीं पाता
नहीं है ट्रैफिक।
चलिए पता तो, तो अभी उसने आधा रोड वहां खाली करवाया है।
है सुबह शाम जो हर वक्त।
अब बाकी हम जो ले रहे हैं ना कि सारे मामले को एक जैसा बना देना, वहां कोई मस्जिद को लेकर के कभी तक मुंबई में कोई इतना बड़ा आंदोलन शुरू नहीं हुआ है।
कायदे से तो केवल वहां के लोग ही चल सकते हैं।
हिमाचल का केस बिल्कुल अलग है, मुंबई का केस बिल्कुल अलग है। कोई अवैध चीज है, अब वो क्या तर्क दे रहे हैं, जरा सुनिए तर्क, कि जब सड़कों पर हमारा नमाज पढ़ना बंद कर दिया गया है तो हमारी जगह भी तोड़ देंगे आप, तो हम नमाज पढ़ने कहां जाएंगे, जबकि वो पूरी मस्जिद टूटने नहीं आई है। 15 अगस्त 1947 के बाद पहली बार उत्तर प्रदेश में, पहली बार मैं ये कह रहा हूं कि फर्स्ट टाइम उत्तर प्रदेश में 2020 में और ईद के में, रमजान में मस्जिद के बाहर सड़कों पर नमाज पढ़ना बंद हुआ है। इतने अब वही लोग अंदर पढ़ रहे हैं, नहीं तो आप मेरठ से लेके बल्कि गाजियाबाद के आगे से ही लेके आप उधर जाते मुजफ्फरनगर, शुक्रवार को सड़कों पर चलना मुश्किल होता था। तो आज कैसे वो हो गया, कैसे लोग अंदर नमाज पढ़ रहे हैं? तो इसीलिए इस समय तो मिलिंद देवरा जी चले गए हैं, वर्षा उषा गांवकर, क्या नाम है, वर्षा गायकवाड़ गई हैं, और खबर आ, खबर आ रही है कि भैया उन्होंने सुशील कुमार शिंदे को कहा है कि अभी इसको न गिराया जाए इसको, तो उन्होंने कहा है कि ठीक है हम बात करते हैं, रोकते हैं, और समीर जी कह रहे हैं शायद उस खबर में सच्चाई भी हो कि रोक दिया गया है, लेकिन ये खतरनाक कदम है।
गायकवाड़, गायकवाड़ वहां से विधायक रही है, चार बार सांसद है।
अगर BMC ने वहां बार बार नोटिस दिया है कि आप इसके अवैध पार्ट को हटा लीजिए नहीं तो गिरा दिया जाएगा, नोटिस वहां चिपकाने नहीं दिया गया है, नोटिस जाने वाले को धक्का मार दिया गया है और फिर वहां से उसको तोड़ा भी नहीं जा सकता है।
जी।
और यह भी सरकार अगर कहती है कि ठीक है हम देखेंगे, तो फिर तो इसका
मैं आपको BMC का प्रेस नोट बता देती हूँ। BMC ने जो प्रेस नोट जारी किया है उसमें ये कह रही है कि नोटिस देने के बाद मस्जिद में अवैध निर्माण के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए हमारी टीम पहुंची थी, लेकिन मस्जिद के ट्रस्टीज ने BMC को चिट्ठी लिखकर खुद से अवैध निर्माण हटाने के लिए चार से पांच दिनों का वक्त मांगा है, जिसे BMC ने मान लिया है।
अच्छा ये
ये आपने संजौली की बात की थी हर्षवर्धन जी ने, अब यहाँ पर भी ये कह रहे हैं कि चार से पांच दिन का वक्त दीजिए और इसे भी BMC ने मान लिया है।
ये पॉलिटिकल ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट है ये, क्योंकि वहां का जो दृश्य है, आप अगर उसको टीवी पर वहां का दृश्य
पॉलिटिकल स्टेटमेंट है।
नहीं, ये बयान किसका है?
देखिए, BMC ने
BMC का है, BMC का प्रेस नोट है,
नहीं, अगर ये बयान BMC का है तो पॉलिटिकल हो या जो भी हो, अगर
प्रेस नोट है ना,
ठीक है,
BMC कह रही तो 3-4 दिन का समय देना चाहिए और उनको तोड़ने के लिए ठीक है, आप अपने से तोड़िए।
वो खुद अपने आप तोड़ रहे हैं, ये तो अच्छी बात है,
और ये नियम भी होता है, मतलब ये
लो तो वो तो दे सकते हैं, उसमें तो कोई समस्या नहीं है।
नहीं इसका स्वागत करना चाहिए सर, इसका तो स्वागत होना
अगर
नहीं नहीं सुनो सुनो,
चाहिए।
BMC का है तो, अगर BMC का है, हाँ
अरे सर BMC का है,
BMC का
इसीलिए कह रहा हूं,
BMC का
BMC BMC
प्रेस नोट है,
इसीलिए
ने BMC ने दिया है, ये बीच का एक रास्ता निकालने की सुशील कुमार शिंदे की सरकार ने बातचीत करके
प्रेस नोट है,
एक
कोशिश को,
एकनाथ शिंदे,
शिंदे की है सर।
एक ना,
बोले सर एक नाथ की शिंदे की सरकार ने कोशिश की होगी, लेकिन ये निदान नहीं है।
सुशील शिंदे तो
हम लोग 4 दिन सबको वेट करना चाहिए। अब मैं समझता हूं कि अगर वहां की कोई ट्रस्टी है, पता नहीं अवैध निर्माण का ट्रस्टी होगा, तो वो ट्रस्टी है तो, तो वो ट्रस्टी जो है इसको करके दिखाएं,
ठीक है सर, ठीक है सर, हम भी यही हैं। BMC अब आगे 4-5 दिन के बाद क्या कार्रवाई करती है या उससे कार्रवाई करने की जरूरत भी पड़ती है या नहीं, खुद मस्जिद की कमेटी ही इस पर काम कर
या लोग भूल
नहीं
लेते हैं।
जाते हैं,
ठीक है,
ना पड़े तो अच्छा है, लेकिन ये टालने वाला मसला नहीं होना चाहिए।
मसला है।
ठीक है।